अच्छा राम राम ज़्यादा अच्छा है जय श्री राम ज़्यादा अच्छा है?
दोनों अच्छा है, राम राम भी अच्छा है, जय श्री राम भी अच्छा है, सीता राम भी अच्छा है, जय हनुमान जी भी बहुत अच्छा है।
दोनों ज़्यादा अच्छा कौन सा है? सीताराम नहीं कहते आप लोग, सीताराम नहीं कहते। कर्नाटक में नहीं चला लेकिन।
और जो है
पूजा पाठ बहुत करती हैं, अध्यात्म में आपकी बहुत रुचि है। आपको कभी कभी इंट्यूशन होता है कि क्या होने वाला है?
बिल्कुल इंट्यूशन होता है और मुझे लगता है कि जो भी इंट्यूशन होता है सही होता है।
तो क्या आपको आज कुछ इंट्यूशन हो रहा है कि आप इतना लंबा समय हो गया और मोदी जी और योगी जी आपको कोई टिकट विकट नहीं दे रहे, होगा क्या?
कि अपर्णा ने जिस प्रकार सेवा करी है अपनी पार्टी की और कर रही हूँ, मेरा भी नाम एक दिन जो है हनुमान जी के आशीर्वाद से ऐसे ही होगा।
ये इतने बड़े बड़े वादे किए गए थे और ये मान रहा था कि आप बीजेपी में आएंगी तो आपको बहुत जल्दी विधानसभा का टिकट दिया जाएगा, फिर मेयर में तो लगभग तय था कि आपको टिकट दिया जाएगा, लेकिन वो लोग हताश है कि बीजेपी ने आपका यूज किया, आपको कोई पद नहीं दिया, बीजेपी ने परिवार तोड़ दिया आपका, अलग अलग कर दिया।
<laughs> मेरे आदरणीय जेठ जी के लिए बहुत आदर है, बहुत सम्मान है, मेरे परिवार हैं और मैं हमेशा से कहती आई हूँ राजनीति अलग है, परिवार अपनी जगह है और हमेशा रहेगा।
नमस्कार, मैं हूं sanjay sharma, आप देख रहे हैं 4PM news network. Lucknow में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक बहुत अच्छी परंपरा है कि जो जेठ का महीना होता है इसमें यह बड़े मंगल का मनाया जाता है कि बड़ा मंगल कहा जाता है। और आप अगर आज लखनऊ में आएंगे तो आपको लगभग हर चौराहे पे जगह जगह आपको हनुमान जी की याद में आपको भंडारा होते हुए नजर आएगा। ये मैंने पहली बार जब मैं लखनऊ में आया था तो मैं देख के हैरान था कि ये मंगल को हो क्या रहा है, लेकिन बहुत अच्छी परंपरा है और यहाँ लखनऊ की ये परंपरा देखकर देश के कई हिस्सों में शुरुआत भी हुई है। लेकिन आज यहाँ पे एक और अच्छा काम हुआ। आ, उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक बड़ा अहम नाम है अपर्णा यादव जी का। तो आप आमतौर पे देखते होंगे नेता हैं, उनके पीछे भीड़ है, उनके राजनीति के भाषण हैं, उनका हो हल्ला है, लेकिन ये युवा नेता एक ऐसी हैं जो अध्यात्म में भी बहुत रुचि रखती हैं और अध्यात्म के साथ गायन में भी बहुत रुचि रखती हैं। तो आज इन्होंने एक नई शुरुआत की है, सुंदरकांड का डिजिटल एक परफॉर्म आप सुन सकते हैं, पूरा सुंदरकांड डिजिटल रूप में। और मेरे साथ एक ऐसे शख्स के बेटे हैं जो उन्होंने अपर्णा जी के साथ गाया था, वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके बेटे इस कार्यक्रम में मेरे साथ आए हैं। तो मैं आज दोनों लोगों से बातचीत करूंगा और उन जो जिनके बेटे हैं उनके पिता का मोहरा पिया, मैं इनके इनके मुंह से दो लाइनें भी सुनूंगा अपने पिता की उसमें। और स्वागत है आपका उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में।
नमस्कार।
और आप बिल्कुल अपने पिता जैसे लगते हैं, मतलब उनकी छवि भी आती है।
नमस्कार, प्रणाम। नहीं।
तो आज जो है कार्यक्रम में, ज़रा इस कार्यक्रम के बारे में बताइए, क्या क्या किया आप लोगों ने आज?
तो आज बहुत बढ़िया दिन था, आज इतने शुभ अवसर मंगल के, उसमें हनुमान जी का इतना बड़ा संपूर्ण सुंदरकांड दीदी ने रिलीज़ किया जो पापा के साथ उन्होंने गाया था।
एंड ये बहुत गर्व की बात है, इतने सालों बाद एक इतना अच्छा काम और उनकी आवाज़ और उनका काम मेरे थ्रू, नहीं तो दीदी के थ्रू, हम सभी के थ्रू, जिनको भी उन्होंने प्रोत्साहित किया है, मोटिवेट किया है, एक पॉजिटिव इम्पैक्ट छोड़ा है सबके दिलों में उन्होंने, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आगे बढ़े जा रही है एक प्यार के माध्यम से। तो इट्स अ ब्लेसिंग. एंड बस आज मेरा भी पहली बार ही था लखनऊ में आके पहली बार एक्चुअली देखना कि मंगल का कैसा होता है हनुमान जी का, एंड इट्स अमेजिंग. इतने तादाद में लोग आए, इतने सब देखा मैंने, दीदी जो कमाल की बातें की हैं, सब बातों की पॉजिटिव मैसेजेस दिए हैं हनुमान जी को लेके। सो, इतने लॉन्ग
तो दीदी आपको आपको अपनी दीदी नेता ज़्यादा अच्छी लगी या हनुमान भक्त ज़्यादा लगी?
मेरे को तो मेरी दीदी दीदी जो करे वो अच्छी लगती है।
वो अच्छा है, दीदी अपनी होनी चाहिए।
दीदी है हमारी, बिल्कुल।
हाँ हाँ। आप भी गाते हैं अपने पिता की तरह।
जी हाँ, मैं गाता हूँ।
मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, पिताजी का वो चर्चित गाना दो लाइन उसके सुना दीजिए दर्शकों को हमारे। मोरा
ठीक है। हम्म, मोरा पिया मोसे बोलत नाही, मोरा पिया मोसे बोलत नाही, द्वार जिया के हो, द्वार जिया के खोलत नाही, मोरा पिया मोसे बोलत नाही।
बहुत सुंदर आवाज़ है, बिल्कुल पिताजी जैसी आवाज़। अपर्णा जी, आपने कमाल कर दिया, हम तो सोच जय।
जय श्री राम, जय श्री राम।
अच्छा ये, अच्छा आपकी पार्टी का नारा है ये तो।
नहीं नहीं, पार्टी के नारे के साथ साथ आपका जो है संबोधन, आपके लिए संबोधन भी है, प्रणाम भी है, आपको साष्टांग <laughs> प्रणाम भी है।
हमारे हम अच्छा जय श्री वो जो है हम लोगों का कहा जाता है कि आप लोगों ने जय श्री राम, राम राम को आप लोगों ने जय श्री राम में कन्वर्ट कर दिया।
देखिए, जय श्री राम तो सभी भारतीयों के लिए है,
अच्छा, राम राम ज़्यादा अच्छा है जय श्री राम ज़्यादा अच्छा है?
दोनों अच्छा है। राम राम भी अच्छा है, जय श्री राम भी अच्छा है, सीता राम भी अच्छा है, जय हनुमान जी भी बहुत अच्छा है।
दोनों ज़्यादा अच्छा कौन सा है? सीताराम नहीं कहते आप लोग, सीताराम नहीं कहते। कर्नाटक में नहीं चला, लेकिन कर्नाटक में जय जय बजरंग बली नहीं चला।
और जो है बिल्कुल अब जो है देखिए कर्नाटका में जो जो चला वो चला, वो एक अलग बात है, मगर हनुमान जी सब जगह चल रहे हैं।
हाँ, हनुमान जी सब चल रहे हैं।
जी।
अच्छा ये बताइए, आज आपने एक नई शुरुआत, राजनीति से अलग हटके शुरुआत करी है और एक, एक दुनिया में नहीं रहे लेकिन एक ऐसे महान गायक के साथ आज आप सुंदरकांड का आज आपने जश्न किया, क्या थोड़ा सा बताइए इसके बारे में।
मैं समझती हूँ, देखिए संपूर्ण सुंदरकांड जो है मैंने गाया आदरणीय आदेश जी के साथ, मेरे गुरु रह चुके हैं। और मुझे प्लेबैक सिंगिंग में मुझे लगता है जो इंट्रोड्यूस किया, जो ट्यूट किया, उन्होंने जो सिखाया मुझे, वो मेरे लिए अविस्मरणीय है। तो मैं समझती हूँ कि बहुत ज़रूरी है कि हम ये सब सीखें। हम कोई भी आर्टिस्ट हो और कोई भी जगह पर अगर हम समझते हैं कि अगर हमें कुछ भी आर्टिस्ट जो होता है ना, जैसे हमने कोई ठुमरी सीख लिया, पारंगत कर लिया, मास्टर्स कर लिया आर्ट्स में, but to learn is an art and that is what the teacher teaches you.
बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है।
तो वो आदेश जी ने जय, अरे बाप रे बाप, अब तो मुझे खड़े होना पड़ेगा।
देखिए बजरंगबली भी आपके सामने आ गए। जय बजरंग जय बजरंगबली जी। हाँ बैठ जाइए बैठ थोड़ी देर के लिए बैठ जाइए।
जय हनुमान जी, thank you ji.
Aparna ji Aparna ji माना जाता है आमतौर पे राजनेता जो होते हैं उनको उनको फुर्सत नहीं होती है अपनी राजनीति बातों की अपनी राजनीति की दांव पेच की। लेकिन इस बीच में ये जो गायन वाली चीज़ है ये हम एक लंबे समय से आपको देख रहे हैं गाते हुए। हमने महोत्सव में देखा हमने बड़े बड़े आयोजनों में आपको गाते हुए देखा। ये विधा अभी भी आप कायम रखे हुए हैं।
देखिए, मैं समझती हूँ राजनीति में मेरे पिताजी कहते थे और अभी भी कहते हैं कि शोर बहुत है, लोग अमूमन चिल्लाने लगते हैं, बयानबाजी करने लगते हैं, तो कहते हैं कि how will you make different, मतलब what difference will you make when you enter politics, because my father personally never wanted me to enter politics and personally me also I never want.
अच्छा आप लोग आप लोग हिंदी में क्यों नहीं बोलते हैं?
मैं नहीं, मैं मैं मतलब कभी नहीं आना चाहती थी क्योंकि मेरे पापा अंग्रेज़ी जर्नलिज्म में थे, सत्ताईस साल से टाइम्स ऑफ india में थे, तो वो असर तो आएगा ही, पर हिंदी भी आपके आशीर्वाद से काफ़ी ठीक है।
हाँ हाँ वो वही हाँ हाँ हम्म, बहुत अच्छी है अच्छी है।
नहीं, मैं कहूँगी काफ़ी अच्छी नहीं, ठीक है।
तो ठीक नहीं अच्छी अच्छी है।
तो मैं समझती हूँ कि आ, उन्होंने मुझसे कहा कि क्या आप नयापन लेके आएंगे, तो मैं लग, मुझे लगता है स्वर की जो साधना है मेरी, और मेरी स्वर्गीय माता जी का नाम भी साधना था, तो मैं समझती हूँ उनका भी आशीर्वाद आज बहुत है।
साधना ही था।
और वो हमेशा कहती थी गाओ, मतलब डोंट स्टॉप, ये रुकना नहीं चाहिए, ये गाना अपना गाते रहो। जब स्वर्गीय आदेश जी का मतलब स्वर्गवास हुआ, मेरा मन हट गया गाने से, मतलब मुझे लगा मेरे गुरु नहीं हैं अब, तो मैं बहुत लेट हो गई, चीज़ें डिले होती गई। तो आज मुझे लगता है आई मस्टर्ड दिस करेज, कहते हैं ना, एक अंदर से अनुभूति हुई कि नहीं अब मुझे करना है ये। तो मैंने अवितेश से बात करी, सडनली सारी चीज़ें एक साथ हो गई और आप सबके सामने आज ये।
बहुत अच्छा हुआ है।
जी
आप पूजा पाठ बहुत करती हैं अध्यात्म में आपकी बहुत रुचि है। आपको कभी कभी इंट्यूशन होता है कि क्या होने वाला है?
बिल्कुल इंट्यूशन होता है और मुझे लगता है कि जो भी इंट्यूशन होता है सही होता है।
अच्छा तो क्या आपको आज कुछ इंट्यूशन हो रहा है कि आप इतना लंबा समय हो गया और मोदी जी और योगी जी आपको कोई टिकट विकट नहीं दे रहे होगा क्या?
देखिए, जो भी है पार्टी बड़ी है, राष्ट्रीय पार्टी है, और पार्टी में मैं जो अपना काम कर रही हूँ सब देख रहे हैं। मेरी काबिलियत पे, मेरा जो काम है उस पे मुझे ज़रूर कुछ ना कुछ जो है मेरी पार्टी सोचेगी और विचार करेगी और विचार कर रही है, तो मेरा पूरा भरोसा है। बाकी मैं जिस प्रकार से भगवान हनुमान जी ने श्री राम जी की प्रभु की सेवा करी, उसी प्रकार से मैं इस पार्टी की सेवा कर रही हूँ। और बिना हनुमान के जैसे श्री राम का जीवन जो है अधूरा है, वैसे ही मुझे लगता है कि अपर्णा ने जिस प्रकार सेवा करी है अपनी पार्टी की और कर रही हूँ, मेरा भी नाम एक दिन जो है हनुमान जी के आशीर्वाद से ऐसे ही होगा।
अपर्णा जी आपके जितने जितने चाहने वाले हैं जितने आपके भक्त हैं, जितने आपके फॉलोअर हैं, वो सब बड़े परेशान हैं कि इतने बड़े बड़े वादे किए गए थे और ये मान रहा था कि आप बीजेपी में आएंगी तो आपको बहुत जल्दी विधानसभा का टिकट दिया जाएगा, फिर मेयर में तो लगभग तय था कि आपको टिकट दिया जाएगा, लेकिन वो लोग हताश है कि बीजेपी ने आपका यूज किया, आपको कोई पद नहीं दिया।
देखिए, ये सब एक पॉलिटिकल बातें हैं, पॉलिटिक्स में ऐसा होता रहता है और हम इनकरेजमेंट बस ऐसा रहे कि हम बस अपने आप के ऊपर फोकस करें, अपनी सेवा के ऊपर फोकस करें, अपने राष्ट्र धर्म के ऊपर फोकस करें, अपने जो हम काम कर रहे हैं उस पर फोकस करें, रिकग्निशन अपने आप मिल जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं कि पद मिलने से ही सब कुछ प्राप्त हो जाता है, बहुत सारी चीज़ें लोगों की सेवा करने से प्राप्त हो जाता है। और पार्टी जो है राष्ट्रीय पार्टी है, मैं बार बार कह रही हूँ, पार्टी सोच रही है मेरे बारे
लोग कह रहे हैं कि आप शायद चाचा की तरह अपने जेठ जी के पास, अखिलेश जी के पास दोबारा जा सकती हैं।
में। मेरा जो है, मेरे आदरणीय जेठ जी के लिए बहुत आदर है, बहुत सम्मान है, मेरे परिवार हैं और मैं हमेशा से कहती आई हूँ राजनीति अलग है, परिवार अपनी जगह है और हमेशा रहेगा।
बीजेपी ने परिवार तोड़ दिया आपका, अलग अलग कर दिया।
<laughs> अब जो भी परिस्थिति हुई वो हो गई, पर जो है मैं अपने परिवार का बहुत आदर करती हूँ, ये सबको पता है।
ये थी अपर्णा जी, आज बहुत सुंदर है, उन्होंने सुंदरकांड का डिजिटल आप YouTube पे देख सकते हैं, बहुत अच्छी आवाज़ में गाती हैं और सबसे अच्छी बात है सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक कार्यक्रमों में अपर्णा जी बहुत एक्टिव रहती हैं। नौजवान हैं, नौजवानों से, लड़कियों से, महिलाओं से संवाद लगातार करती रहती हैं और एक ऐसा राजनेता के रूप में वो हैं जिनसे हर कोई संपर्क कर सकता है। आपको उनको खिलखिलाती बातें, आपको उनकी हंसती हुई स्टाइल और किसी को भी अपना बना लेने का जादू या Aparna Yadav के अंदर बहुत है। तो मुझे लगता है कि आप ज़रूर सुनिएगा सुंदरकांड, अपनी राय बताइएगा। शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।